नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9NEWS. दिल्ली के इस बार के विधानसभा चुनाव कुछ ज्यादा ही दिलचस्प दिखाई दे रहे हैं और इनके परिणाम भी कुछ अच्छे ही दिखाई दे रहे हैं और जिस तरीके से सामने आ रहे हैं, जनता तय कर चुकी है कि अब कौन दिल्ली पर राज करने वाला है। वहीं आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी, कांग्रेस पार्टी और भारतीय जनता पार्टी एक दूसरे को मुकाबला देती हुई नजर आ रही है। वहीं रुझानों के जरिए आपको बता दें तो आम आदमी पार्टी को सत्तावन सीटें मिलती हुई नजर आ रही हैं, वहीं भारतीय जनता पार्टी को चौदह सीटें मिलती हुई नजर आ रही हैं और वहीं कांग्रेस के खाते में अभी भी शून्य दिखाई दे रहा है। तो ऐसे में आपको बता दें कि ये रुझान अभी बढ़ते जाएंगे, आंकड़े अभी आएंगे, फिर कभी कम होंगे, कभी बढ़ेंगे, लेकिन इन सब के बावजूद यहाँ पर किसकी जीत दर्ज की जा रही है और किसकी जीत दिखाई दे रही है वो सब आपको पता चल रहा है। आम आदमी पार्टी डंका बजाने वाली है और डंके की चोट पर अपनी जीत दर्ज कर चुकी है। तो वहीं आपको ये बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के कुछ ऐसे मंत्री हैं जो अभी भी भ्रम में हैं और वो ये सोचते हैं कि अभी बहुत कुछ बदलने वाला है, ये आंकड़े अभी सही नहीं है। अभी जब तक सटीक आंकड़े सामने नहीं आ जाते, जब तक हम इन बातों को नहीं मानेंगे, तो एक तरह से वो भ्रम में बैठे हुए हैं और अपनी ही पार्टी को लेकर, अ, फजीहत मजाक बनाते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। ऐसे नेता हैं, आपको बता दें कि विजय गोयल, वो ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि मैंने सुबह ही सुबह हनुमान चालीसा पढ़ी है, मैंने हनुमान जी के मंदिर में जाके पूजा की है, दर्शन किया है, तो ऐसे में हम फेल हो ही नहीं सकते, हम यहाँ पर बहुमत हासिल जरूर करेंगे और जब तक पूरे सटीक आंकड़े सामने नहीं आ जाते जब तक हम मानने वाले नहीं हैं। तो आप देखिए, कुछ भी हो जाए, हनुमान जी का वो टॉपिक अभी खत्म नहीं हुआ है। जब पहले चुनाव प्रचार के दौरान उन्होंने आम आदमी पार्टी केजरीवाल पे लगाया था कि हनुमान चालीसा को लेकर कि, अ, वो एक हिंदू हैं और उन्हें हनुमान चालीसा नहीं आती, फिर जब केजरीवाल हनुमान चालीसा पढ़ देते हैं तो उसके बाद ये देखने को मिलता है कि उन्हीं का ही मजाक बनाया जाता है और कहा जाता है कि बहुत देर बाद याद आई कि वो एक हिंदू है और उन्हें हम-, हनुमान चालीसा भी आती है। तो उन्हीं का पलटवार करते हुए केजरीवाल ने भी कहा था कि मन की शांति मिलती है, मुझे हनुमान चालीसा आती है और मुझे पढ़ने में कोई शर्म नहीं है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ये समझ ही नहीं पाई है कि उनको तब से लेकर अब तक कोई मुद्दा नहीं मिला और अब रुझानों के जरिए भी सिर्फ उनके पास एक ही मुद्दा रह गया है, हनुमान जी का। हनुमान जी का टॉपिक उठाते हैं और बार-बार बोलते हुए नजर आते हैं। तो विजय गोयल ने यह साबित कर दिया कि अगर वो बहुमत साबित करते हैं और वो हनुमान जी के मंदिर होके आए हैं और पूजा अर्चना करके आए हैं तो वो जीत जरूर दर्ज करेंगे। लेकिन जिन रुझानों के जरिए सामने परिणाम आ रहे हैं उसमें तो छप्पन सत्तावन सीटें आम आदमी पार्टी के खाते में दिखाई दे रही। तो यहाँ पर पूरे तौर पर तो आम आदमी पार्टी जीतती हुई यहाँ नजर आ रही है।
और भारतीय जनता पार्टी अपने पिछले के विधानसभा चुनाव को लेकर भी आ, सीटें तो ज्यादा है, लेकिन जो दावा किया था उन्होंने कि हम 48 प्लस लेंगे, वो 48 तक भी नहीं पहुंच पाई है। तो ये सबसे बड़ा मजाक उनके लिए है कि अपने बोले हुए आंकड़ों तक भी नहीं पहुंच पा रही है भारतीय जनता पार्टी। तो ऐसे में ये भ्रम तो अब उन्हें तोड़ देना चाहिए और एक तरह से एक नई दिशा में चलना चाहिए जनता हित के लिए। लेकिन क्या होगा ये देखना काफी दिलचस्प होने वाला है। क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहें SPN9 news.